आप सभी का स्वागत है। अभी जो टॉपिक्स का नाम मैं आप सभी को बताने वाला हूं, ये सभी topics very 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 important है। पिछले 10 पेपर में यानी 2013 से लेकर 20 तक दो साल ऐसे भी हैं जो कि एग्जाम दो दो बार हुए हैं, जैसे 16 में दो बार एग्जाम हुआ था। इन सभी को कैलकुलेट करके मैंने डीप एनालिसिस किया है और आप सभी को जो बता रहा हूं इन सभी टॉपिक से पर ईयर क्वेश्चंस पूछे गए हैं लगातार। अगर इतना बेहतरीन तरीके से आप सभी कर लेते हैं तो 15 क्वेश्चंस जरूर एग्जाम में आएंगे, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। तो आप सभी को ये मैं बता देता हूं और इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं केमिस्ट्री के बारे में बता दूंगा। आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो देखें आप सभी स्क्रीन पे एक एक करके मैं आप सभी को इसके बारे में बता देता हूँ। सबसे पहला डी ब्रोगली वेवलेंथ, इस पे आप सभी को क्वेश्चंस कर लेने हैं। Young's double slit experiment Y D A C का करना है। E M wave, E M wave में सबसे पहले जो भी रेज के रिलेटेड क्वेश्चन है वो कर लेना है। वेवलेंथ, एनर्जी, फ्रीक्वेंसी, ये आप सभी सबसे इंपॉर्टेंट ये है, इनको आप सभी को कवर कर लेना है। उसके बाद रेजिस्टेंस के रिलेटेड फार्मूला याद कर लेना है, इसके रिलेटेड जो ग्राफ है वो देख लेना है, कुछ क्वेश्चंस आप सभी को देख लेना है और जो भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, इनवर्सली प्रोपोर्शनल कौन किसके है, किस पे डिपेंड करता है, इसको आप सभी को देख लेना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और आप सभी रेजिस्टिविटी को भी देख लेंगे इसके साथ। इसके बाद बोर्स मॉडल पे क्वेश्चंस आते हैं, इसको आप सभी को देख लेना है। यूनिट एंड डायमेंशन से एक क्वेश्चंस आते हैं, ये आप सभी को देख लेना है। इसके बाद रे ऑप्टिक्स, इससे दो topic telescope, sorry spelling mistake है, टेलीस्कोप और प्रिज्म, इन दोनों टॉपिक से पर ईयर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और NEET 21 में भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो आप सभी अच्छे से कर लेंगे। इसके बाद फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से क्वेश्चंस और इसका जितना भी पॉसिबल फॉर्मूलाज है वो आप सभी को कर लेना है। लॉजिक गेट से क्वेश्चन आते हैं, रेडियो एक्टिविटी से क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद कैपेसिटर से क्वेश्चंस और फार्मूला जो भी इसके रिलेटेड है आप सब भी कर लेंगे। इसके बाद आप सबको हीट इंजन एंड रेफ्रिजरेटर और ऑर्गन पाइप करना है एंड ग्रेविटेशन। मैं आपको बता दूं कि प्रीवियस 10 ईयर में लगभग 6 टू 7 टाइम्स इन टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो आप सबको अच्छे से कर लेना है। ये जो भी मैंने टॉपिक का नाम बताया बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, तो आप सभी इनको कवर जरूर कर लेंगे एग्जाम के पहले।
तो आप सभी ने देखा इन सभी टॉपिक्स को आप सभी को अच्छे से करना है। और लास्ट का जो 2-3 टॉपिक्स है ऑर्गन पाइप और आप सभी को बता दूं कि रेफ्रिजरेटर वाला, इनसे 1-2 साल गैप हुआ है, लेकिन बाकी सभी टॉपिक्स जो बताया लगातार क्वेश्चन पूछे गए हैं। आप सभी को अच्छे से कर लेना है, बहुत अच्छे तरीके से करना है। यही टाइम है स्मार्टली स्टडी करने का। बस मुझे आप सभी को इतना ही बताना था, अभी के इतना ही। Thank you.